अमेरिकी चुनाव के नतीजे आ चुके हैं। डेमोक्रेट प्रत्याशी कमला हैरिस को रिपब्लिकन पार्टी के Donald trump के हाथों शिकस्त मिल गई है। चुनाव हारने के बाद harvard university में अपने संबोधन के लिए जब कमला हैरिस आई तो उनका अंदाज वही था, चेहरे पर भी वही भाव रखने की कोशिश की गई, लेकिन करारी हार के बाद चेहरे पर मुस्कान बनाए रखने में कमला हैरिस को खासी मशक्कत करनी पड़ रही थी। harvard university में बड़ी तादाद में डेमोक्रेट समर्थक कमला हैरिस को सुनने आए थे। कईयों के चेहरे पर मायूसी थी। कमला हैरिस ने कहा कि मेरा दिल भरा हुआ है, जो भरोसा आपने मुझ पर किया उसके आभार से मेरा दिल भरा हुआ है। उन्होंने कहा कि इस चुनाव का नतीजा वह नहीं है जो हम चाहते थे, न ही वह है जिसके लिए हमने लड़ाई लड़ी थी और न ही वह है जिसके लिए हमने वोट दिया था, लेकिन मैं आपसे कहती हूं कि अमेरिका के वादे की लौ हमेशा जगमगाती रहेगी। कमला हैरिस ने कहा कि मैं चुनाव के नतीजों को स्वीकार करती हूं, लेकिन मैं उस लड़ाई से पीछे नहीं हटूंगी जो हमारे अभियान का मूल थी। उन्होंने कहा कि मैं जानती हूं कि लोग इस समय कई तरह की भावनाएं महसूस कर रहे हैं, मैं समझती हूं, लेकिन हमें चुनाव के नतीजों को स्वीकार करना चाहिए। कमला हैरिस ने अपने समर्थकों से कहा कि निराशा में भी हार ना माने, कभी-कभी लड़ाई में थोड़ा समय लगता है, इसका मतलब यह नहीं कि हम नहीं जीतेंगे।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।